क्या सेक्स करते समय या मास्टरबेट करते समय Vaseline का प्रयोग कर सकते हैं? बहुत ही कॉमन यूथ के अंदर एक क्वेश्चन है कि Vaseline is absolutely safe. मनो भी अभी रिसेंटली मैं कोई सीरीज़ देख रही थी, वहाँ पे एनल या वजानल सेक्स करने के लिए Vaseline का प्रयोग किया जाता है। क्या ये सही है, क्या ये गलत है? क्या Vaseline जेली एब्सोल्युटली नॉर्मल है जब आप सेक्स परफॉर्म करते हैं? डिटेल में बात करूँगी और आपके मन में भी कहीं ना कहीं Vaseline और जेली आता है तो प्लीज़ इस वीडियो को अंत तक देखें, मुझे पता है आप देखने वाले हैं। और प्लीज़ ये वीडियो ना शेयर ज़रूर करो ताकि उन कपल्स तक पहुंच पाएँ जो इसका इस्तेमाल करते हैं। चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब करेंगे और ऐसे बहुत सारे क्वेश्चंस के लिए मेरे साथ कनेक्टेड रहेंगे। सबसे पहले जानना है कि petroleum jellies usually friction reduce करती हैं क्योंकि उनकी प्रॉपर्टी है। मोरओवर जब हम टैटूज़ कराते हैं या आ, हम हमें कहीं चोट लग जाती है तो वहाँ पे रेगुलर रगड़ खाने की वजह से पेन बढ़ता है। इसके अंदर थोड़ी थोड़ी अगर हम बोल सकते हैं कि थोड़ी सी एंटी इन्फेक्टिव प्रॉपर्टीज़ होती है कि इन्फेक्शन से बचते हैं, क्योंकि अगर चोट के ऊपर हम इसे कवर कर देंगे तो बाहर की गंदगी, मिट्टी ये सब नहीं आती and ultimately it will help to heal the wound. लेकिन अगर आपको लगता है कि ये सोफ्रोमाइसिन की तरह काम करती है या ये बेटनोवेट की तरह काम करती है, ये तो कोई ट्यूब हो गई, no, it's not like that, but it helps to keep a let's say a safe, जिसे हम बोलते हैं कवर कर देती है ताकि बाहर का इन्फेक्शन उस पर नहीं आ पाए। स्किन में मामूली सी कोई खरोच है या स्किन में रैशेज हो रहे हैं या फिर हम बोल सकते हैं कि मुरझा गई है, है ना, जैसे हम बोलते हैं मॉइस्चर की कमी हो गई है, तब हम Vaseline का इस्तेमाल करते हैं। मोरओवर हम लिप्स पे भी उसको यूज़ कर लेते हैं। लेकिन अगर आप सेक्स या पेनिट्रेशन करते समय Vaseline का प्रयोग कर रहे हैं तो ultimately it's not at all recommended, not recommended, ध्यान से सुनो, बिल्कुल रिकमेंडेड नहीं है। आप एनल कर रहे हो, आप वजानल कर रहे हो, आप ओरल करो, ओरल में तो डेफिनेटली इसका इस्तेमाल नहीं करना। इसमें बहुत सारे पैराबेन्स हैं जो आप इसको मुंह में नहीं डाल सकते। जब हम इसको लिप्स के आसपास भी लगाते हैं तो भी रिकमेंड किया जाता है कि बार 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 बार, जबकि उसकी क्वांटिटी बहुत कम होती है, तो भी इसका इस्तेमाल नहीं करना है। अगर आप एनल कर रहे हो, मोरओवर एनल के टाइम पे भी ऑयल्स का इस्तेमाल ज़्यादा रिकमेंड किया जाता है, तो प्लीज़ Vaseline का इस्तेमाल फ्रीक्वेंटली ना करें। वजानल में तो डेफिनेटली ये रिकमेंड नहीं है, बट हाँ अगर आप मास्टरबेट कर रहे हो और आप थोड़ा बहुत जेली लगाते हो it's okay, but अगर आप रेगुलरली रेगुलरली इसे लगा रहे हो तो it's not at all recommended. Better ये है कि अगर आपने इन सब के टाइम पे कुछ करना ही है तो फिर ऐसे ऑयल्स का इस्तेमाल करें जो कि पेनाइल एरिया और आसपास के लिए सेफ और रिकमेंडेड है। बेस्ट है कि आप Lift-up ऑयल का इस्तेमाल करें। Nature Mania का प्रोडक्ट है, रिव्यूज़ बहुत अच्छे हैं, साइज़ का प्रॉब्लम है, आपका इरेक्शन का प्रॉब्लम है, किसी भी तरीके के प्रॉब्लम के लिए Lift-up ऑयल बहुत अच्छे रिजल्ट्स दे रहा है। लिंक मैं आपको दे रही हूँ डिस्क्रिप्शन में। एक bottle will go for two through three months. एक ही बार में अच्छी चीज़ें इसमें लौंग, अश्वगंधा, शिलाजीत, ये सारी चीज़ें हैं जो कि आपके पेनाइल एरिया की ग्रोथ और इरेक्शन को मजबूत करने के लिए, प्लस ये जो हम दूसरी चीज़ें यूज़ करते हैं ना जिससे वहाँ पे कालेपन या धब्बे होने के चांसेस हो जाते हैं, वो धीरे धीरे कम हो जाते हैं। तो I hope मैं आपके डाउट्स को क्लियर कर पाई हूँ। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करेंगे और ऐसे बहुत सारे वीडियोज़ के लिए कनेक्टेड रहेंगे। आप चाहें तो इंस्टाग्राम और फेसबुक पे मुझे फॉलो कर सकते हैं, डॉक्टर नेहा ऑफिशियल।